हाय फ्रेंड, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं अच्छे होंगे। आज बनाने जा रहे हैं पनीर से स्पेशल टेस्टी नाश्ता। तो आइए देखते हैं किस तरीके से बना रहे हैं। पनीर का स्पेशल टेस्टी नाश्ता बनाने के लिए हमने यहाँ पर आटा में थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डाला और थोड़ा सा घी डाला और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम आटा को अच्छे से गूंद लेंगे। तो यहाँ पे आटा हमें बहुत ज़्यादा टाइट नहीं गूंदना है, हमें आटा सॉफ्ट गूंदना है और गूंद के 10 मिनट के लिए छोड़ देना है। इसी तरीके से 10 मिनट के लिए रखेंगे, ऊपर से थोड़ा सा घी लगा देंगे और आटे को फिर से थोड़ा सा गूंद देंगे, अच्छे से मसल देंगे, जिससे कि घी लगाने के बाद हमारा आटा और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा और थोड़ी देर रखेंगे तो पापड़ी जैसी नहीं बनेगी, इसी तरीके से सॉफ्ट रखा रहेगा, जिससे कि हम पनीर का नाश्ता बनाएंगे तो हमारा ये आटा ऊपर से सूखेगा नहीं। जैसे कि आटा गूंदने के बाद अगर थोड़ी देर छोड़ देंगे तो वो ऊपर से पापड़ी जैसा हो जाता है, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। यहाँ पे आटा हमने गूंद के एकदम तैयार करके रख लिया है। अब हम चलते हैं और भी चीज़ों को। तो हम यहाँ पे प्याज काट लेंगे और हरी धनिया, हरी मिर्ची और थोड़ा सा अदरक लहसुन को कद्दूकस कर लेंगे। और हम यहाँ पे पनीर लेंगे, उसको भी हम कद्दूकस कर लेंगे। यहाँ पे हमने डाल दी तीन से चार हरी मिर्ची, धनिया पत्ता, बारीक कटा हुआ प्याज, नमक स्वाद अनुसार, भुना हुआ जीरा और हाफ टी स्पून हल्दी, जिससे कि हमारा ये पनीर का जो नाश्ता बनाएंगे उसका कलर बहुत अच्छा आएगा। और यहाँ पे हमने डाला है हाफ टी स्पून चाट मसाला, थोड़ा सा साबुत जीरा और डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्ची, थोड़ा सा हींग डालेंगे और इसमें डाल देंगे हम गरम मसाला। सब कुछ डालने के बाद हम अच्छे से बैटर तैयार करेंगे। फ्रेंड, हमारा ये बहुत ही टेस्टी स्वादिष्ट एकदम गर्मा गर्म सुबह का नाश्ता बन के तैयार हो जाएगा। तो पनीर को इस तरीके से मिक्स कर लेंगे, आटे की लोई बना लेंगे और इस पर सूखा थोड़ा सा आटा लगाएंगे और हम इसे बेल लेंगे। फ्रेंड, यहाँ पे हम बनाने जा रहे हैं ट्रायंगल शेप में पनीर का पराठा, जो बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट लगता है। तो देखने में अच्छा है और खाने में उससे ज़्यादा भी अच्छा है। तो फ्रेंड, ये हमने एक पूड़ी जैसी बेल ली है, इसके ऊपर हम रखेंगे पनीर और इसको हम ट्रायंगल शेप दे के बहुत ही टेस्टी नाश्ता बना के तैयार करेंगे। एकदम बाज़ार के जैसा मिलेगा आपको, होटल के जैसा।
घर पर ही। इस तरीके से हम बंद करेंगे दोनों साइड से। तो इस तरीके से बंद करेंगे, हाथ से प्रेस करेंगे, सूखा आटा डालेंगे और हम इसी तरीके से जैसे हमने ये फोल्ड किया है, इस तरीके से ही बेल लेंगे। फ्रेंड, हमारा यहाँ पे कैमरा ऑफ़ हो गया था तो बेलने के लिए शायद आपको दिखाई नहीं दिया। मैंने एडिट करने के टाइम पे देखा है कि इसमें हमने बेलते हुए दिखाया नहीं, उसके लिए सॉरी, हम दूसरा वाला दिखा देंगे। हमारे किचन में जगह थोड़ी कम है, वहाँ पे तो अच्छे से हो नहीं पाता है कैमरा बार बार इधर उधर करना। अब हमने इसमें दोनों तरफ़ से ऑयल लगा देंगे और इस तरीके से अलट पलट करके अच्छे से ट्रायंगल शेप के पराठे को हम सेक लेंगे। बहुत ही बढ़िया पराठा बन के तैयार हो गया है फ्रेंड। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम दूसरा पराठा बना लेंगे। इस तरीके से इस पर ये हमारा फिलिंग रखेंगे, बैटर पूरा जो हमने तैयार किया है पनीर का। फ्रेंड, आप चाहे तो इसमें और भी सब्ज़ियाँ डाल सकते हैं। वैसे पनीर में तो अच्छा विटामिन होता ही है तो ये पनीर ही काफ़ी है बच्चों को टिफ़िन में देने के लिए या लंच में खाने के लिए, दोपहर को डिनर में किसी कभी भी आप खा सकते हो। तो फ्रेंड, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर भी कीजिए, कमेंट भी कीजिए। और हमें बताइए कि हमारा ये पराठा की रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर अच्छी लगी है तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो देखो फ्रेंड, कितना अच्छा हमारा ये ट्रायंगल शेप का पराठा बनके एकदम तैयार हो गया है। चौकोर पराठा है, आप तिकोना भी बना सकते हैं अलग अलग देखो। तो इस तरीके से हमने ये पराठे दो बनाए हैं और आपको दिखाए हैं फ्रेंड। अब हम इसको इस तरीके से बीच से काट देंगे चाकू की सहायता से। देखिए फ्रेंड, कितना अच्छा पराठा बनके तैयार हुआ है, गरम गरम पराठा। हमारा ये पनीर का ट्रायंगल शेप में पराठा बनके तैयार हो चुका है फ्रेंड। यहाँ पे हमने दही के साथ पराठा सर्व करेंगे। आप दही के साथ या अचार के साथ या टमाटो केचप किसी के साथ भी खा सकते हो, चाय के साथ भी खा सकते हो। बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड, हमारा तो पराठा बनके तैयार हो गया है। तो आपको अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। आपके सब्सक्राइब करने से मेरा भी मन करता है कि अच्छे अच्छे मैं भी वीडियो बनाऊं आपके लिए। तो आप मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you, bye bye, take care, अपना ध्यान रखें। शुभ रात्रि, फिर मिलते हैं नई वीडियो में। धन्यवाद।